नमस्कार दोस्तों, rajsinghnursery में आपका स्वागत है। दोस्तों आप कैसे हैं? आप सभी ठीक होंगे और अगर आप प्रकृति से जुड़े हैं तो बहुत ही खुश और स्वस्थ होंगे, खुशहाल होंगे। दोस्तों आज मैं दो पौधों के बारे में आपका जान, आपको जानकारी दूंगा। दोस्तों एक तो फल वाला है और दोस्तों एक जो हमें जीवन देता है ना, ऑक्सीजन देता है। अभी प्रदूषण इतना बढ़ गया है और चाहे प्रदूषण ना भी बढ़ रहा हो, जब भी वो पौधा हमारे लिए बहुत ही लाभकारी है। आप अपने बगीचे में लगा के रखना उसको, और आपने बहुत लगा भी रखे हैं और आपका क्यों सड़ जाता है वो, वो भी बताऊंगा। और अमरूद के पौधे में आपका फल क्यों नहीं आता, आप ज़्यादा खर्चा करते हो फिर भी नहीं आता, आप कम खर्चे में पौधे में कैसे फल ले सकते हो और उसको हरा भरा और सुंदर रख सकते हैं, नेचुरल प्रकृति, वो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। और चलिए दोस्तों, ये देखिए मेरे पास दो चौदह इंची गमले पुराने हैं। ये, ये जो बुगनबेलिया थी ना, मैंने वो खाली करके है और मैं उन्हीं में ये लगा के दिखाऊंगा। और ये देखिए ये वही, वो, ये वही हमारी मिट्टी है जो बड़ी प्यारी प्यारी है, इसमें कुछ नहीं मिलाना होता है। और ये देखिए सबसे पहले हम ये पत्थर लेंगे। मेन काम ये है, ऐसे होल पर पत्थर रखिए ऐसे, ये बिल्कुल नहीं भूलना है आपने, ये काम बिल्कुल नहीं भूलना है। अब ये पन्नी तो दोस्तों सौ साल भी नहीं गलेगी, इसको तो भूल ही जाओ। ये लकड़ी वगैरह, छोटे-छोटे पत्थर वगैरह आप बड़े गमलों में आसानी से डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, पत्थर भी बहुत फायदा करते हैं। गर्मियों में ये क्या करते हैं, पानी को खींचते हैं, धीरे-धीरे नमी बना के रखते हैं और हमारे गमले का तापमान ठंडा रखते हैं। ये पक्का डालना दोस्तों। और ये देखिए ये मैंने मिट्टी शुरू कर दी है दोस्तों। मेरे पास जाबा नहीं है, हाथ से ही जाबा बनाएंगे। ये देखिए ऐसे डालिए, क्या शानदार मिट्टी है। इसमें पत्ती की खाद भी मिली हुई होती है, सब कुछ मिलता है दोस्तों इसमें। ऐसे भर दिया, ये देखिए ऐसे आप ऐसे भरिए। ये पन्नी वगैरह तो नहीं बच-, गलेंगे दोस्तों। ये देखिए क्या है, ये सौ साल भी नहीं गलेंगे। ये पत्थर है ना, इसको भी डाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत फायदा करते हैं। ये देखिए ये भर दिया मैंने। और ये देखिए अब ये पौधा ले लिया मैंने चौदह इंची दोस्तों, पूना वाला है, बिल्कुल लाल मिट्टी वाला। इसको फाड़ना पड़ेगा दोस्तों, पन्नी को फाड़ना पड़ेगा। ये देखिए, ये देखिए सात इंची थैली है, लाल मिट्टी है। लाल मिट्टी को थोड़ा झाड़ेंगे, ये देखिए ऐसे, और इसको इधर एकांत में झाड़ देंगे क्योंकि ये बहुत चिकनी होती है। और इसको हम ऐसे झाड़ेंगे, देखिए ये मिट्टी झाड़ना बहुत ज़रूरी है, झाड़ लिया करो इसको। ये देखिए, थोड़ी ग्रोथ हो, होती है इससे, जड़ें हल्की हो जाएंगी, ठोस मिट्टी हो जाती है, क्योंकि दूर से पौधा आता है, दब दब के मिट्टी बिल्कुल हार्ड हो जाती है। ये इस हालत में करिए आप पौधा, ये ऐसे। ये देखिए, ये मैंने आधी मिट्टी झाड़ दी है और ये मिट्टी एक साइड में कर दी है। और अब हम गमले में इसको ऐसे रखेंगे। इसको आप ऐसे तरीके से रखिए, हमारी कुछ कुछ गमला हमारा इतना खाली रह जाए, इसके उस पर रखिए, देखिए ऐसे रखिए इसको। अब हमारा गमला देखिए कितना खाली रहेगा। ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें हम खाद वगैरह डालेंगे, उसकी जगह होनी बहुत ज़रूरी है। ये देखिए ऐसे डालिए, पन्नी को हटाते रहिए अगर मिट्टी आपने ऐसे बना रखी है तो। ये देखिए बड़ा गमला है, आप इसको ठोक ठोक नहीं सकते तो इसको ऐसे दबाइए, ऐसे चारों तरफ से ऐसे, बस। अब मैं थोड़ा आपको और बताता हूँ दोस्तों, कुछ भाई बहनों का कमेंट भी आ जाता है और फ़ोन भी आ जाता है, और वैसे भी nursery में जो आते हैं ना, कहते हैं हम प्याज के छिलके, संतरे के छिलके, केले के छिलके। अब ये कुछ मैंने थोड़ा उठाया है दोस्तों, आप ये डायरेक्ट मिट्टी में भी मिला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी इनकी। आप ऐसे ना देखिए, जब नया गमला लगाते हो, पुराना लगाते हो ना, ये छिलके वगैरह ना ऐसे दबा दिया करो, ऐसे ये ऐसे दबा दियो। इसमें सिंगाड़े के भी है, हर तरह के पत्ते ना आपके बगीचे में ऐसे दबा दिया करो ऐसे, ये बहुत फायदा करेंगे, चाहे पौधा नया है चाहे पुराना है। ये देखिए केला है ना, ये, ये इसको ऐसे डाल दिया करो, अपने आप गल जाए, इससे कोई फंगस नहीं लगेगी। ये देखिए ऐसे ऐसे मिट्टी में दबा दो, पानी डालोगे धीरे धीरे ये गल जाएंगे। और जब ये हो जाएंगे तो कभी गुड़ाई करोगे ना, देखना नीचे से बहुत बढ़िया शानदार। ऊपर भी डाल सकते हो, ताज़ा मिट्टी में भी मिला सकते हो, ये ऐसे तरीका। और चलिए मैं एक बार आपको कुछ दिखाता हूँ, आइए। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, हम ऐसे डाल देते हैं, देख रहे हो ये हमारा आम का पेड़ है ना, देखो हमने कितने डाल रखे हैं, देखो ये देखो ये दबा रखे हैं, देख रहे हो, और इधर भी दबा रखे हैं, देखो ये देखो, ये देखो, ये देखिए, ये देखिए, कुछ नहीं फंगस वगैरह लगेगी, देख रहे हो। ऐसे आप दबा दिया करो इनको तो पौधे को बहुत फायदा मिलता है इससे। डरा मत करो, भिगो के डाल सकते हो, उससे थोड़ी स्मेल वगैरह हो जाती है, तो आप ऐसे दबा सकते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये गमला मैंने देखिए लगा दिया है ऐसे, इसको ऐसे रखेंगे थोड़ा ठोक के, बहुत मजबूत गमला होता है ये। और ये देखिए दूसरा गमला ले लिया हमने, ये दूसरा पौधा ले लिया, ये देखिए पत्थर रख दिया। अब मिट्टी भरेंगे दोस्तों, ये देखिए ऐसे मिट्टी भरिए, मिट्टी बढ़िया होनी चाहिए आपकी, ऐसे भरिए। आप इस गमले में ना नीचे जब नया पौधा लगाते हो जब भी ये डाल सकते हो, इसमें कोई कीड़ा वगैरह नहीं, कोई फंगस वगैरह नहीं लगा। ऐसे ऐसे दबा दो, अपने आप ये घुल घुल के आसानी से बहुत शानदार रहेगा ये और आपके पौधे को बहुत ही फायदा करेगा। ये देखिए, इस पर आप मिट्टी भरिए दोबारा, ऐसे दब जाएगा। जो भी आपका रसोई का वेस्टेज है आप अपने गमलों में आसानी से डाल सकते हैं, डरने वाली कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ऐसे दबाइए। ये दूसरा पौधा ले लिया, इसकी भी पन्नी फाड़ेंगे। कितना शानदार फुटा हुआ है थैली में। अमरूद का पौधा सर्दी में बहुत अच्छा ग्रोथ करता है करता है और सर्दी वाला फल बहुत बढ़िया होता है। ये देखिए, इसको ऐसे करेंगे, ऐसे हटाइए मिट्टी को। गीली मिट्टी में कभी भी पौधा चेंज ना करें, हल्की सूखी हो उसमें चेंज करें पौधा। ये देखिए, ये देखिए, ऐसे रखिए, ये रख दिया। अब मिट्टी भरी इसके दाएं बाएं, ऐसे भरिए मिट्टी। ये देखिए, ऐसे दबाइए चारों तरफ से। इसमें हमने दोस्तों ना गोबर की खाद डाली है, ना डीएपी डाला है, ना यूरिया डाला है, ना जिंक डाला है, कुछ भी नहीं डाला है इसमें। ये मैंने देखिए दूसरा गमला भी ऐसे ठोक के रख दिया। दोनों गमलों में हमने कुछ नहीं डाला है। जो ये किचन वेस्टेज मैंने डाल के दिखाया है, इसको आप प्रयोग करिए। और ये देखिए थैली में ही फूल बनने लग रहा है, देख रहे हो। इसमें थोड़ी चींटियां वगैरह आ गई थी तो मैंने ये पाउडर लगा दिया था थोड़ा, इसके सारी भागी हैं, क्योंकि अमरूद गुड़हल वगैरह में ये आ जाती है फंगस सी, तो ये लगा दिया था। और अब इसको हम पानी देंगे। आप भी जब नया पौधा लगाते हो ऐसे ही नॉर्मल मिट्टी में पौधा लगा करो, उसके अंदर भारी मात्रा में जगह जगह ढेरी बना के ये डालिए, ये डालिए, ये बना बना के ऐसे डालिए, तो बिल्कुल आप पेड़ को ख़राब कर देते हो। पेड़ को जब नया हम लगाते हैं उसको ज़्यादा खुराक नहीं चाहिए। अगर आपने ज़्यादा मिश्रण बना बना के डाल दिया तो उसकी जड़ें जब इस मिट्टी में चलेंगी ना, जब उसको खुराक खिलाइए आप। अगर आपने पहले ही उसको खुराक खिला दी तो आपका पौधा चला जाएगा, क्योंकि जड़ें तो इस मिट्टी में चली नहीं है, तो खुराक को खींचेगा नहीं। कम से कम पौधा लगाने के एक महीने के बाद आप उसमें कोई भी कंपोस्ट डालिए, और वो भी नेचुरल डालिए, केमिकल से तो फिर भी दूर रखिए पौधे को। और दोस्तों प्रकृति को अपने तरीके से रहने दीजिए। प्रकृति में ये डालो वो डालो, फलाना ढिमका गुड़ डालो, चीनी डालो, शरबत डालो। दोस्तों प्रकृति हमारी क्या कहती है, जो फल इसका लगे गिर गए, सड़ गए, वो इसके लिए कंपोस्ट है दोस्तों। और अब हम उसको अपने तरीके से चला रहे हैं, इसीलिए हमारे पौधे खराब हो जाते हैं। आप छोड़ दो इनको लगा के गमलों में, मिट्टी सूखे पानी देते रहो। कभी भी इसमें ये मत करिए कि ये डाल लेंगे तो ऐसे हो जाएगा, इसको अपने तरीके से रहने। इसके पत्ते भी झड़ के इसके गमले में गिरेंगे ना, वो भी खाद बन के इसको खुराक देगा। प्रकृति इसी को तो कहते हैं, और चीज़ को अपने अंदर समेट लेती है। और उसको हम कह रहे हैं कि ये खिलाएंगे वो खिलाएंगे, नहीं, वो हम इसके साथ गलत कर रहे हैं। नेचुरल रखिए पौधा, आसानी से चलेगा। अगर आपके पास उस कोई ऐसी सी चीज़ें, गुड़, चीनी, शक्कर, घी, तेल ये डालोगे ना, मेरी, मैं दोस्तों बिल्कुल राय नहीं दूंगा। गोबर की खाद, गोबर की खाद क्यों राय देते हैं? गोबर की राय की खाद इस लिए देते हैं हम कि जंगलों में जानवर रहते थे, उन्हीं पेड़ पौधों को खाते थे, वही फिर खाद बन के उन्हीं पौधों के काम आ जाता था। मिट्टी दोस्तों, हर चीज़ को मिट्टी मिला के दोबारा वही प्रकृति बना देती है। थोड़ा मेरी बात की तरफ ध्यान दीजिए, इनमें ज़्यादा ये कुछ, ये तो हमने बनाई ये चीज़ें, तो प्रकृति को बिल्कुल भी हमें अपने तरीके से नहीं चलाना है। जैसे भी हम गमलों में लगा रहे हैं नॉर्मल वही खाद, इसीलिए हम कहते हैं और सभी कहते हैं गोबर की खाद जैसी कोई खाद नहीं है। तो इस गोबर की खाद डालिए और ये नए नए जो चीज़ें हैं इनको आप दूर करिए, नेचुरल रखिए। हमारी प्रकृति बड़ी प्यारी है, हमारी जीवन देती है, फल देती है, यानी हमारी, हमारा जीवन ही है, खाने पीने सब कुछ देती है। तो इनको जहर से बचाइए और अपने बगीचे को सुंदर और हरा भरा बनाइए दोस्तों। और अब इनमें मैं पानी डाल दूंगा दोस्तों, और ये जो ग्रोथ करेंगे जब भी दिखाऊंगा मैं आपको। ये देखिए, पानी पहला भर के देना दोस्तों, बार बार बताते हैं हम, भर के पानी देना। और दोस्तों मैं ऐसे नहीं कर पाऊंगा क्योंकि अभी अभी ना लियो को मैंने वो किया तो देखो यहाँ उसका पट्टा खींच लेगा मेरे को, ये लगी मेरे को, तो आज मैं ऐसे डालूंगा पानी। ये देखिए हो जाएगा, ये मिट्टी में ये लग, काम करूँगा तो ये शाम तक ठीक भी हो जाएगा। ये देखिए ऐसे धीरे धीरे डालिए, दो राउंड लगाएंगे पानी का। बिल्कुल पैसा भी बचाइए, समय भी बचाइए और प्रकृति को भी बचाइए। किससे बचेगी? नेचुरल काम से बचेगी। केमिकल खा खा के पेड़ पौधे भी खराब हो गए दोस्तों, और इंसान भी खराब होने लग रहा है दोस्तों। पौधे को तो बीमारी लगती लगती है, हमारे भी लग जाती है। पौधे पे भी कोई कीट पतंगे हो जाता है तो दोस्तों आप नेचुरल खाद बनाइए, उसको छिड़किए। लिक्विड ही बहुत तरह से बनती है, जो भी कड़वे पत्ते के पौधे हैं उनका लिक्विड बनाइए और अपने पौधों में स्प्रे करिए तो आसानी से बच जाएंगे पौधे, केमिकल से भी बचा पाते हो आप। और ये देखिए भर देंगे पानी, काफ़ी पानी लेगा, बड़ा गमला है, एक बार और सोख लेगा, दोबारा फिर डालेंगे। तो आप ऐसे अपने बगीचे में ना अमरूद का पौधा लगाइए, आपको फल भी मिलेगा और मन भी खुश रहेगा। एक छोटी बात और बता के दोस्तों वीडियो ख़त्म करते हैं।
ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, आज हम छोटा कुछ एक समझा के दिखाएंगे। अगर आप अपने घर में हार्ड पौधे लगाना चाहते हैं और ऑक्सीजन लेना चाहते हैं, आपके पास समय नहीं है ना, तो आप ऐसे ऐसे पौधे लगा सकते हैं, जैसे कि मैं दिखाऊंगा। देखिए, आपने घर में स्टैंड वगैरह लगा रखे ना, जो एक कमल कैक्टस है ना दोस्तों, इतना हार्ड पौधा ना, ये आपके घर की शोभा बढ़ाएगा और ऑक्सीजन देता है। ये हरा भरा रहता है चारों मौसम में, गर्मी सर्दी बरसात, जितनी आग बरसेगी तो ये खड़ा रहता है अटल। इसको आप अपनी छत पे, घर में, गैलरी में स्टैंड वगैरह लगा रखें तो आप ऐसे सजाइए उनके पास। देखिए, एक ये गमले वाला रख दिया, एक ये आप देख रहे हो थैली में, महीना महीने में पानी डालोगे जब भी चलेगा, और पाँच साल में खाद डालोगे जब भी चलेगा। प्रकृति में बहुत दम है दोस्तों, अपने तरीके से मत चलाइए। ये डालिए, दूसरा ये रखिए, ये क्या बनेगा दोस्तों, देखिए कितना शानदार लग रहा है। आपके घर में तेज धूप है ना, वहां ये पौधे आपकी रक्षा भी करेंगे और आपको सुंदरता भी देंगे और हरियाली भी देंगे। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, स्नेक प्लांट, ऑक्सीजन देने का राजा दोस्तों, जीवनदाता, इसको ऐसे लगाइए। ये क्यों गल जाता है आपका, या तो आप इसमें ज़्यादा पानी डालते हो या ज़्यादा खाद डालते हो। इसको कुछ नहीं चाहिए, इसको थोड़ी केयर चाहिए। बिल्कुल इसकी केयर क्या है, कभी कभी पत्ते साफ कर दो सुंदरता के लिए, नहीं तो ये धूल में पड़े रहने दो, वहाँ भी ऑक्सीजन देगा। मगर हम इसमें केमिकल ज़्यादा डाल देते हैं। ये देखिए, ऐसे रखिए, ये कमल कैक्टस और स्नेक प्लांट से आप अपने बगीचे को बहुत सुंदर बना सकते हैं। बहुत हार्ड पौधा है, दो दो साल में खाद डालोगे ना जब भी चलेगा। आप इसको पानी और खाद से डाल के खराब कर देते हो, बिल्कुल मत करिए दोस्तों। प्रकृति बहुत प्यारी है, जीवन देती है। और ये देखिए, और ये इसी गमले में चलते रहेंगे। ये देखिए, ये देखिए ऐसे, ये देखिए, ये बच्चे जब व्रत वगैरह करते हैं ना, वो भी ये देखो हमारे पास पड़ी थी, इसमें भी लगा दी, कितना शानदार चल रहा है। फ्री में कमला, इसको बीच में रखिए, कितना सुंदर लगेगा। और ये को खाने पीने वाला सामान आता है, इसमें भी लगा देते हैं। क्या है ये, ये देखिए, और इसको यहाँ रखिए, स्टैंड पर आप इनको ऐसे रखोगे, जब आप देखोगे सुंदर तो लगेंगे ही लगेंगे, ऑक्सीजन भी देंगे और आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। बहुत हार्ड पौधे, साल में खाद डालिए, पानी पंद्रह पंद्रह दिन में डालिए, इनको केमिकल और पानी से बचाइए, अपने घर की शोभा बढ़ाइए और अपना जीवन सुख में बनाइए दोस्तों, और इनमें कुछ मत करिए। नमस्कार, जय हिंद।